हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब और देखिए यूपी सरकार ने 50 साल के उम्र में रुटार्मेंट और 5 साल सम्विदा पर रखे जाने के खबरों का खंडन किया है ये खबर कल से ही सवकुलेट हो रही है यूपी के डेपिटी सीएम केश्व परसाद मौड ने कहा है कि ऐसा कोई फैसला सरकार ने लिया ही नहीं है जो लोग कुफराम मचा रहे हैं वो क्यों अफ़वा फैला रहे हैं प्रदेश की सरकार के माध्यम से संविधा की जो पूर्वत विवस्ता है उसमें कोई ना परिवर्टन हुआ है ना भी होने वाला है ना कोई ऐसा सरकार के अस्तर पर बिचार है यूपी के डिपटी सीएम केश्व परसाद मौड रहे हैं कि ना ऐसी कोई योजना थी और ना होगी लेकिन सूत्र बता रहे हैं कि इन दोनों ही प्रस्तावों पर शुरू हुए विरोध प्रदर्शनों और चौतरफा हमले के बाद यूपी सरकार फिलहाल बैक फुट पर आ गई है। गुरुवार को इसी मामले पर प्रियागराज में चात्रों और पुलिस के बीच जम कर भिड़न्त हो गई। खबर थी कि योगी सरकार जिस नए प्रस्ताव पर विचार कर रही है उसमें सरकारी नौकरी के पहले पांच साल करमचारियों को समविदा यानी कॉंट्रेक्ट पर नियुक्त करने की विवस्ता है। संविधा पर रखे करमचारियों के काम का हर छे महीने में मुल्यांकन किया जाएगा हर छे महीने में एक परिक्षा होगी जिसमें 60 फीसली नंबर लाने वालों को ही नौकरी पर रखा जाएगा कॉंग्रेस महासरचिव और यूपी की प्रभारी प्रियंगा गांधी ने इसे काला कानून करार देते हुए ट्वीट भी किया था पांच साल संविधा कानून एक काला कानून है यूआउं की भरतियों पर ताला लगाना अन्याय है इस अन्याय के खिलाफ यूआ अपना हक मांगने के लिए सडकों पर उतर रहे हैं तो उनकी बात सुननी चाहिए आपकी लाठी इस यूआ ललकार को दबा रही सकती केश्व प्रसांद मौरे का कहना है कि पचास साल में रिटार्मेंट की बात भी अफवा है और ये विपक्ष की हरकत है लेकिन हैरानी की बात ये है कि इस मुद्दे पर सिर्फ विपक्ष ही नहीं खुद बीजेपी विधायक भी सरकार को कटगरे में खड़ा कर रहे थे कुछ विधायकों ने तो बाकाइदा मुख्यमंत्री को पत्र लेकर भी अपना विरोध दर्ज करा दिया था ऐसे में सवाल उड़ता है कि अगर ये बात पूरी अफवाही थी तो सरकार ने सफाई देने में इतनी देर क्यों कर दी कि अर्दीच में इतनी देर कुटकुन सवाल देर कि उ थी एम इतनी अर्ट मून स्वापवाणतiqué में देर क्यों कर दो Kings द sì झाल